चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Beraham एंथोनी की कॉमिक्स से। ध्यान से सुनना। जिंदा मुर्दे एंथोनी का रोमांचक कॉमिक्स। कलाकार के लिए हर चीज़ एक सब्जेक्ट होती है जिसे वो अपने कैनवस पर उतार सकता है। वह खूबसूरत दृश्य है, खूबसूरत बच्चे हैं और वह बच्ची मिली तो बहुत ही मासूम व सुंदर है। बच्चों के स्कूल में टीचर की नौकरी इसलिए की है क्योंकि I love children. बच्चे निर्छल होते हैं, निर्भीक व भोले भाले होते हैं। जब भी मौका मिलता है उनकी मासूमियत व भोलेपन को अपने कैनवस पर उतार लेता हूँ। और ये इस स्कूल में इस कैनवस पर मेरा पहला चित्र पूरा हुआ। लेकिन कहते हैं मौत एक बेरहम कुल्हाड़ी होती है जो सिर्फ काटना जानती है। इसकी धार कभी खुरदरी नहीं होती, मार कभी बेअसर नहीं होती। इसे किसी पर दया नहीं आती, इसके सीने में ममता नहीं होती। ये किसी माँ बाप से उसका इकलौता सहारा भी छीन सकती है। ये किसी खिलखिलाते मासूम शिशु की अटखेलियों का गला भी घोट सकती है। उन कोमल अंकुरों को भी काट डालती है ये, जिन्हें अभी फलना फूलना था, विशाल वृक्ष बनना था। मिली माँ, हेलो डॉक्टर, डॉक्टर जानी जल्दी, कहाँ है आपकी बच्ची? जल्दी आइए डॉक्टर, प्लीज़ जल्दी आइए। ये मेरे देखते देखते चकराकर गिर पड़ी और इसे क्या हुआ डॉक्टर, इसके शरीर में कोई भी हरकत क्यों नहीं हो रही? सॉरी मैडम, सीज नो मोर है, शायद इसे हार्ट अटैक हुआ है। हार्ट अटैक हुआ? नहीं, ये नहीं हो सकता, पर जो होना था वो तो हो चुका था, पर जो नहीं हुआ था वो भी होना था। आंटी, हाँ वो मारिया तू देख, मारिया तेरी पक्की सहेली थी ना, ये तुझे धोखा दे गई, तेरा साथ छोड़ गई है। नहीं, ये सब झूठ है, कल ये मुझसे कह रही थी कि कल स्कूल नहीं आना चाहती, शायद मरने का ढोंग कर रही है। देखे, इसे देखकर तो नहीं लगता कि ये मर गई है। डॉक्टर अंकल से भूल हो गई आंटी, देखिए देखिए इसका चेहरा, ये तो सिर्फ सो रही है। मिली है मिली, उठ देख, मजाक छोड़, ऐसा मजाक पसंद नहीं है मुझे। मारिया ये तू क्या कर रही है, ये कभी नहीं उठ सके उठेगी मेरी बच्ची। ये मरी नहीं है आंटी, मैंने एक बार आंटी जोसेफ का मृत चेहरा देखा था। मरने वाले के चेहरे पर इतनी चमक नहीं होती। और देखो इसे छूकर देखो, मरने वाले का शरीर तो बर्फ की तरह ठंडा हो जाता है, इसका टेम्परेचर तो मेरे और आपकी तरह ही है, एकदम नॉर्मल। ये तो सच कह रही है, तीन चार घंटे हो गए इसे मरे हुए, अब तक जिस्म ठंडा हो जाना चाहिए था, त्वचा सख्त होने लगनी चाहिए, सख्त होने लगनी चाहिए थी। मेरा दिल बार बार कह रहा आंटी कि ये जिंदा है। डॉक्टर जानी को दोबारा आना पड़ेगा पड़ा। ये तो मर चुकी है, इस बात में तो कोई संदेह नहीं, क्योंकि इसका ब्रेन डेड हो चुका, क्योंकि इसका ब्रेन डेड हो चुका, हार्ट बीट रुक चुकी है, नब्ज खामोश है।
खून का प्रवाह रुक जाता है तो नाखून सफ़ेद पड़ना शुरू हो जाते हैं, पर इसके नाखून नीले पड़ रहे हैं। इसकी आँखें शव जैसी निस्तेज नहीं है। त्वचा में अभी ताजगी है, शरीर गर्म है। मैडम डे, फादर डिसूजा आ गए हैं बच्ची के अंतिम संस्कार के लिए। इसका क्या मतलब हुआ डॉक्टर? मेडिकल हिस्ट्री में मैंने ऐसा केस आज पहली बार देखा है। इस बच्ची के साथ ऐसी स्थिति क्यों और कब तक रहती है, बिना जांच के ये कहना भी मुश्किल है। मैडम डे, फादर डिसूजा आ गए बच्ची के अंतिम संस्कार के लिए। नहीं, अभी इसका अंतिम संस्कार नहीं होगा। जो बात डॉक्टर नहीं बता सकते वो मुझे मेरे पापा बता सकते हैं, क्योंकि लोग कहते हैं कि वो मर चुके हैं, पर सिर्फ मैं जानती हूँ कि वे जिंदा हैं, वे जिंदा हैं। इस बात को किसी को भी बताने से पापा ने मना किया हुआ है। काँव। मारिया को देख प्रिंस ने पंख फड़फड़ाए। अगर मिली जिंदा होती होगी तो पापा को पता चल जाएगा। प्रिंस के कर्कशाटों में वो ताकत है जो उस मुर्दे की आत्मा को झंझोड़ देती है। काँव काँव। तब एंथोनी की करब कब्र फटती है और जिंदा होकर बाहर आ जाता है वो मुर्दा। मारिया मेरी बच्ची, क्या बात है, उदास क्यों है? पापा। प्रिंस फिर कर करकसाया। ओ तू ओ तूने भी देखा है उसे? तूने सुना मारिया कि प्रिंस क्या कह रहा है? यह कह रहा कि तेरी पक्की सहेली मिली गहरी निद्रा में है। सच पापा? सब कुछ बताती चली गई मारिया। बिल्कुल सच, और ये कह रहा कि वो एक दिन ज़रूर अच्छी हो जाएगी। काँव। तुम दोनों पहले की तरह ही खेलोगी खेलोगे। तो उसकी मौत का दुख न करना मारिया, जा घर जा अब। तू यही पूछना चाहता है ना प्रिंस कि मैंने उससे झूठ क्यों बोला कि उसकी सहेली एक दिन ज़रूर अच्छी हो जाएगी? वो इसलिए प्रिंस की मारिया का नन्हा सा हृदय मौत जैसी कठोर सच्चाई को स्वीकार नहीं कर सकता। मिली उसकी पक्की सहेली थी, उसकी मौत का दुख उसके लिए ठीक नहीं था। तूने देखा नहीं अपने पापा की मौत को आज तक वो आज तक स्वीकार नहीं कर पाई है। अगर उसे तसल्ली मगर उसे तसल्ली है कि मैं उससे मिलता हूँ, बातें करता हूँ, उसके जन्मदिन पर उसे विश करने जाता हूँ। आज भले ही मैंने उसे झूठी तसल्ली दे दी है, लेकिन वक्त बड़ा बेरहम होता है, वो झूठी तसल्ली के घाव भर देगा। लेकिन तूने मिली के बारे में जो दूसरी रहस्यमय बातें बताई हैं उनकी मैं ज़रूर छानबीन करूँगा, क्योंकि खुद मेरा शरीर भी बर्फ़ की तरह ठंडा रहता है। मुझे कुदरत की शक्ति जिंदा तो रखती है, पर आखिर में मैं हूँ तो एक मुर्दा जिस्म। तो फिर मृत्यु के बाद भी उस बच्ची का शरीर कैसे गर्म था? अगर मुझे पता होता कि इस तस्वीर पर कुछ ही घंटों में फूल माला चढ़ाई जाने वाली है तो मैंने यह तस्वीर हरगिज न बनाई होती। अगले दिन। मिस्टर जान, इसमें आपका कोई दोष नहीं। आपने तस्वीर की रेखाएं खींची हैं, मिली के हाथ की रेखाएं नहीं, जो इतनी उम्र लेकर पैदा हुई।
नहीं, हटाइए इस माला को, मिली ज़िंदा है, यह अपशगुन है, वो अभी मरी नहीं है। प्रिंस का कहना है कि वो अभी मरी नहीं है। नहीं, आप ये सब क्या कर रहे हैं? ये माला क्यों चढ़ाई है मिली की इस तस्वीर पर? यह माला नहीं, हम सब की श्रद्धांजलि है मिली को, ताकि उसकी आत्मा को शांति मिले। नहीं, हटाइए इस माला को, यह अपशकुन है, मिली ज़िंदा है, वो अभी मरी नहीं है। प्रिंस का कहना है कि वो अभी मरी नहीं है। मैं इसका योगा का टीचर हूँ। इसके, इसी के मुँह से सुना है मैडम कि प्रिंस इसके पालतू कोए का नाम है। कमाल है मिस्टर जनार्दन, कोए प्रिंस ने इससे कहा कि इसकी सहेली मिली ज़िंदा है। ये दोनों पक्की सहेलियाँ थी मैडम। यह उसकी मौत को स्वीकार नहीं कर पा रही है, इसलिए बहकी बहकी बातें कर रही है। गॉड ब्लेस her. Maria आज उदास थी, बहुत उदास, लेकिन मिस्टर जॉन का कैनवस उदास नहीं रहने वाला था। इस कैनवस ने पिछले दिनों मुझे उदास कर दिया था, लेकिन एक कलाकार की कला कभी उदास नहीं रह सकती। कैनवस पर आज खुशी के रंग भरूँगा। वो जेम्स भी मेरा स्टूडेंट है, कल जेम्स का बर्थडे है। सबसे बड़ा गिफ्ट उसके लिए दूसरा नहीं, इससे बड़ा गिफ्ट उसके लिए दूसरा नहीं होगा। जेम्स के बर्थडे ने मारिया के होठों को भी मुस्कुराने पर विवश कर दिया। Happy birthday James, thank you Maria. James cake काटो। हाँ हाँ जेम्स जल्दी आओ। ओके पापा। Happy birthday to you. हाँ हक। जेम्स क्या हुआ? जेम्स जेम्स जेम्स। वो गार्ड इसकी धड़कन बंद है। नहीं, प्लीज़ डॉक्टर को बुलाइए। डॉक्टर जानी पूछे थे वहाँ। ओ नो, सॉरी मिस्टर विलियम, आपका बेटा जेम्स अब इस दुनिया में नहीं है। नहीं, अभी तो मैं जा रहा हूँ मिस्टर विलियम, लेकिन हो सके तो मुझे छः घंटे छः घंटों बाद अपने बेटे की शारीरिक स्थिति के विषय की जानकारी ज़रूर दे देना। पर यह क्या, यहाँ मातम क्यों छा? डॉक्टर जानी क्यों आए थे? मिस्टर जॉन जेम्स सब नहीं रहा क्या? उफ नहीं, मैं तो उसकी तस्वीर लाया था, कल ही बनाई है, पर आज। ट्रिन ट्रिन। Hello doctor Jani here, I am James father doctor. Oh, James के शरीर पर ठंडक है या गर्माइश? वो तो अभी तक गर्म है डॉक्टर। बिल्कुल वही केस है। कैसा केस डॉक्टर? इस वक्त मेरी प्रयोगशाला में एक बच्ची मिली का शव रखा, जिसे मरे हुए चौबीस घंटे बीत चुके हैं। इतना वक्त बीत जाने पर शव में सड़ने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, लेकिन इस बच्ची के शव में नहीं हुई। इसका शरीर अभी तक एक जिंदा शरीर की तरह नॉर्मल टेम्परेचर पर है। इसके चेहरे की रंगत व ताजगी पूर्ववत बनी हुई है मिस्टर विलियम। मैंने आपसे जेम्स की शारीरिक स्थिति के जान की जानकारी देने को इसलिए कहा था कि क्योंकि आपके बेटे के नाखून मैंने नीले हो गए देखे थे। आप कहना क्या चाहते हैं? ठीक इस बच्ची के शव के नाखूनों की तरह नीले। हैरत की बात यह कि बच्ची का खून अभी पानी बनना शुरू नहीं हुआ। उसके न सो उसकी नसों में रक्त प्रवाह जारी है। यह ज़बरदस्त रहस्य है कि जब हार्ट पंप नहीं कर रहा तो रक्त प्रवाह कैसे जारी है।
क्योंकि शरीर में हार्ट रेफ्रिजरेटर के एक कंप्रेसर की तरह या मोटर गाड़ी में इंजन की तरह काम करता है। यह दोनों चीज़ ठप पड़ जाए तो मशीन बेकार हो जाती है। मैं चाहता हूँ कि आप अपने बच्चे का शव परीक्षण के लिए यहाँ भेज दें, उसका अंतिम संस्कार न करें। यह आप क्या कह रहे हैं डॉक्टर? मैं इन सब फिजूल की बातों को नहीं मानता। मेरे बेटे की मौत हो चुकी है, इस कठोर सच को मुझे बर्दाश्त करना ही होगा। मृत्यु के बाद मैं उसकी मिट्टी को खराब नहीं करना चाहता। जैसी तुम्हारी मर्ज़ी। कब्रिस्तान में कब्रें खोदी जाती हैं शव दफनाने के लिए। आज ये कुडाल कुदाल चल रही थी एक कब्र पर ही। ठाक, लेकिन ठहरो। तुम ज़मीन नहीं एक कब्र खोद रहे हो। बताओ क्यों खोद रहे हो एक मासूम बच्चे जेम्स की कब्र? अरे ये क्या क्या तुम कोई डॉक्टर हो? हाँ डॉक्टर जानी हूँ मैं। एक डॉक्टर होकर यह दुष्कर्म क्यों कर रहे हो? क्योंकि मुझे इस बच्चे का शव चाहिए। किस लिए? क्योंकि मौत के बाद एक और बच्ची मिली की तरह इसका शरीर भी लाश नहीं बना है। मिली हो इस बच्ची का ज़िक्र तो मारिया भी कर रही थी। इसकी त्वचा अकड़ी नहीं, सड़ी नहीं, खून प्रवाह रुका नहीं, चेहरा निस्तेज नहीं हुआ, आँखें पथराई नहीं। मुझे एक कब्र खोद लेने दो। क्या तुम्हें उन दोनों बच्चों की मौत पर भरोसा नहीं? पता नहीं, पर दोनों की मौत रहस्यमय है। इसके माता पिता साइंस में विश्वास करते हैं, कुदरत में नहीं। इसलिए दफनाने में जल्दी कर दी, पर मैं दोनों को मानता हूँ। ताबूत खोलो। ये तो सचमुच लाश जैसा नहीं दिख रहा। कब्र को पहले की तरह कर दो। काँव प्रिंस की आवाज़। प्रिंस, ये तू क्या लाया पंजों में दबोच कर? मुझे इसे ले जाने में मत, जाने से मत, मुझे इसे ले जाने से मत रोको। पेंटिंग, ये तो जेम्स की पेंटिंग है और दूसरी शायद मिली की। काँव पर पर तीसरी किसकी है? ये तो मैं मारिया की पेंटिंग है, जो अभी पूरी नहीं हुई है। प्रिंस, क्या तू ये कहना चाहता है कि मिली और जेम्स की पेंटिंग बनते ही वो दोनों रहस्यमय ढंग से मारे गए? और अब जान नाम का वो विचित्र, वो चित्रकार मारिया की तस्वीर बना रहा है, जिसे तू बनने से पहले ही ले आया। ओ गॉड, कहीं मुझे जाना होगा। काँव मारिया मारिया, क्या हुआ तुझे? तू बोलती क्यों नहीं? मारिया को कुछ हुआ तो यह चित्रकार जान जान से जाएगा। आँखें खोल मारिया। मुझे उस शिकार के पास ले चल प्रिंस, मुझे ले चल वहाँ। आज या तो वो बेरहम इन रहस्यमय मौतों का रहस्य बताएगा या फिर जान से जाएगा। आखिर पूरी करी ली तूने मारिया की दूसरी तस्वीर, इसलिए रहस्यमय ढंग से मारी गई वो भी। बता क्यों बना रहा है तू ऐसी हत्यारी तस्वीरें? तेरी इन तस्वीरों के पूरा होते तस्वीर में मौजूद बच्चा सचमुच तस्वीर ही बनकर रह जाता है। बोल, बता रहस्य। मैं मुझे कुछ नहीं मालूम, मुझे रहस्य नहीं मालूम। तो फिर साथ तेरा ये कैनवस ही मनहूस है जिस पर तू जो तस्वीर बनाता है वो ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। नहीं, ये झूठ है। तो ले पकड़िए कुची।
और बना इस पर अपनी पेंटिंग। मैं हाँ बनाऊँगा, ज़रूर बनाऊँगा। अगर ये कैनवस मनुष्य है मनुष्य है तो मैंने सचमुच तीन हत्याओं का गुनाह किया है। अगर यह कैनवस मनुष्य है तो मुझे भी सज़ा मिलनी चाहिए। लो पूरा हो गया, मर गया ये भी। सचमुच मनुष्य निकला कैनवस। क्या कह रहा है तू प्रिंस? देख हत्यारा मर गया। कहाँ? मगर प्रिंस किसी और चीज़ की तरफ़ संकेत कर रहा था। अरे ये क्या? ये सुई इसके शरीर में कहाँ से आ गई? इसके मुँह से तो झाग निकलने लगे, से जहर की सुई मारी गई है। प्रिंस, मैं जानता हूँ कि तूने देखा है जॉन के हत्यारे को। उसी ने किसी हथियार से जहरीली सुई फेंक कर मारी है। वही है मासूम बच्चों का बेरहम हत्यारा, वो भाग रहा है। बस तेरा खेल खत्म हो गया बेरहम। आ, आज एंथोनी तुझे ठंडा कर देगा। प्रिंस पहचान गया था उसे, जनार्दन था वो। जेम्स, मिली और मारिया के स्कूल का योगा टीचर, जिसे एंथोनी ने अपनी ठंडी आग से जकड़ दिया था। मैं तो चित्रकार जान को हत्यारा समझ रहा था, पर हत्यारा तू है। बता क्या रहस्य है बच्चों की मौत का? क्यों मारा तूने चित्रकार जान को? उफ, ये कैसी आग है जो मेरा हृदय बिचे दे रही है? ये ठंडी आग है तो जलाती नहीं तड़पाती है। ये ठंडी आग है जो जलाती नहीं तड़पाती है। मैं तो चित्रकार जान को हत्यारा समझ रहा था, पर हत्यारा तू है। बता क्या रहस्य है बच्चों की मौत का? क्यों मारा तूने चित्रकार जान को? अगर तू इस अगर तू इस तड़प से बचना चाहता है तो सारे रहस्यों पर से पर्दा हटा। तड़प असहनीय थी, मौत से भी ज़्यादा तकलीफदायक। मेरा नाम जनार्दन है, मैं उन्हीं बच्चों के स्कूल में योगा टीचर हूँ जो मारे गए। एंथोनी मुझे किसी राह चलते तांत्रिक ने अभिमंत्रित रंग दिए थे। उन रंगों से जिस किसी की भी तस्वीर बनाई जाती वो बनाई जाती तो वो मर जाता। मुझे ये रंग चाहिए थे क्योंकि मेरा मेरी कोई औलाद नहीं है। ग्यारह बच्चों की बलि मुझे पिता का सुख दे सकती थी। ऐसा विश्वास मुझे उस तांत्रिक ने ही दिलाया था। मैं बच्चों के स्कूल में योगा टीचर था, लेकिन बच्चों की बलि देने के लिए उन रंगों से उन बच्चों की पेंटिंग बनाना ज़रूरी था। मेरा काम आसान कर दिया ड्राइंग टीचर जान ने, जिसे बच्चों के पेंटिंग्स बनाने का शौक था। मैंने उसके रंगों को अभिमंत्रित रंगों से बदल दिया। उन रंगों से वो जिस बच्चे का भी चित्र बनाता वो मर जाता। जान के पास अभिमंत्रित रंग खत्म होने वाले थे। उस वक्त मैं और रंग बदलने गया था जब तुम जान से पूछताछ कर रहे थे। जान नए रंगों से अपनी तस्वीर बना रहा था। अगर वो मर जाता तो तुम कैनवस को मनुष्य मानकर चले जाते। इसलिए मैंने फूकनी से जहरीली सुई फेंक कर जान को खत्म कर दिया। अपने गुलशन को हरा भरा करने के लिए तूने दूसरों के गुलशन उजाड़ दिए, तू जीने के काबिल नहीं। और तब मैं समझ गया प्रिंस, मैं वही करने वाला हूँ। एंथोनी ने जॉन की पेंटिंग उतार फेंकी क्योंकि नीचे मौजूद थी मारिया की पेंटिंग और इन रंगों ने बच्चों की ज़िंदगी के प्रवाह को रोक दिया है। वो मरे नहीं हैं। उम्मीद है कि ये रंग धुल जाएँगे तो ये प्रवाह फिर से शुरू हो जाएगा। मिली और जेम्स की पेंटिंग के रूप भी धो डाले एंथोनी ने।
लेकिन पानी का प्रयोग करते वक्त बुरी तरह थरथरा रहा था वो, क्योंकि पानी से डरता था, डरता जो था। उसी समय इधर डॉक्टर जानी की लैब में। अरे ये दोनों जी उठे। आ हाँ, क्योंकि मौत के उन रंगों को धो डाला है मैंने, जिन्हें योगा टीचर जनार्दन ने चित्रकार जान के रंगों को बदलकर उसकी पेंटिंग्स में भर दिया था। मैं जो देखने आया था वो देख लिया, बच्चे ठीक हो गए जल्दी ही। उफ, मैं तो डर ही गई थी, पता नहीं क्या हुआ था तुझे। चला प्रिंस, मारिया को उसके दोस्त जल्दी मिल जाएँगे। जो तसल्ली मैंने इसे दी थी वो झूठी नहीं थी। समाप्त दोस्तों, अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों।